नमस्कार, खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकिता और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से।
भोपाल के परवलिया थाना क्षेत्र से संचालित आंचल मिशनरी संस्था के चिल्ड्रन होम के निरीक्षण में 68 में से 26 बच्चियां गायब मिली हैं। यहां रायसेन, छिंदवाड़ा, बालाघाट, सीहोर, विदिशा समेत राजस्थान, झारखंड, गुजरात की 41 बच्चियां ही मिली हैं। गायब बच्चियों को कोई रिकॉर्ड भी नहीं मिला है। हालांकि गायब सभी बच्चियां मिली हैं, लेकिन खास बात यह है कि बाल गृह का रजिस्ट्रेशन भी नहीं है। इस संबंध में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो ने मुख्य सचिव वीरा राणा को पत्र लिखा है। साथ ही 7 दिन में जांच रिपोर्ट मांगी है इसमें, जिसमें उन्होंने बताया कि बाल गृह में इस मामले में परवलिया थाना ने FIR दर्ज की है। इस मामले में राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने चिल्ड्रन होम का निरीक्षण किया, जिसमें जानकारी मिली कि यह चिल्ड्रन होम बिना मान्यता और रजिस्ट्रेशन के संचालित किया जा रहा था। यहाँ पर अनाथ बच्चों को बिना सरकार को जानकारी दिए रखा जा रहा था। आयोग को मिली जानकारी के अनुसार आंचल मिशनरी संस्था में बालिकाओं का मतांतरण करने का शक है। यहाँ पर कई अव्यवस्थाएं भी मिली हैं। यहाँ पर चाइल्ड हेल्पलाइन पर कॉल के बाद बच्चों को रेस्क्यू कर बिना बाल कल्याण समिति के सामने पेश करें चिल्ड्रन होम में रखा गया। बाल आयोग के अधिकारियों का कहना है कि मध्य प्रदेश सरकार ने एक NGO को चाइल्ड हेल्पलाइन पर आने वाली शिकायतों को सुनने और मुश्किल में फंसे बच्चों को रेस्क्यू करने का काम सौंप रखा है। NGO संचालक ने भोपाल के परवलिया थाना क्षेत्र में आंचल नाम से हॉस्टल बनाया है। NGO के कर्मचारियों ने चाइल्ड हेल्पलाइन 1098 पर आए डिस्ट्रेस और मुश्किल में फंसे बच्चों की कॉल के आधार पर साल 2020 से रेस्क्यू शुरू किया। अब तक 43 बच्चियों को रेस्क्यू किया। इस संस्था ने बच्चों को भोपाल की बाल कल्याण समिति के सामने पेश करने के बजाय सीधे हॉस्टल में रखा। नियम अनुसार CWC के सामने पेश कर बालिका गृह में भेजा जाना था।
Father Anil Matthew.
You are in charge here. I met you earlier.
Childline director, railway Childline.
Railway children Bhopal.
तुम रेलवे चाइल्डलाइन डायरेक्टर होके Children home चला रहे हो बिना रजिस्ट्रेशन का।
Sanjeevani.
कहाँ रखते हो बच्चों को? चलो दिखाओ।
Come, come.
हाँ, कितने बच्चे?
40.
Orphan?
No, they are parents and they.
Semi orphan? समझते हो यार, चाइल्ड लाइन चलाते हो, 17 लाख रुपए सरकार से लेते हो इस काम के।
जी सर, जी सर।
के बच्चे CMC नहीं होते तो फिर CWC के बना ऑर्डर कर रखा होगा उनको।
नहीं होंगे सर, आए तो।
CWC को जानकारी नहीं है कोई लिखित में।
मखौल बना रखा है तुमने कानून का। निकलते होंगे आराम आराम से।
सुबह उठ के प्रेयर नहीं करते?
क्या प्रेयर करते हैं?
इधर आरती करते बस।
किधर?
उधर किसकी? यीशु की।
तुमने से घर में यीशु की आरती कौन कौन करता है? हिंदू कौन कौन है?
ये क्या लिखा है?
ये ना, हाँ, वो एक्चुअली ना हमने मेरे दूसरे गेस्ट हॉस्टल का बोर्ड ला के रख दिया है। जब।
जानकारी थी हमारे पास कि एक हॉस्टल संचालित हो रहा है, तो हम लोग देखने गए थे उसको, परंतु ये भी जानकारी थी कि वहाँ पर ऑर्फन बच्चे हैं। पर जब जाके वहाँ पता पड़ा तो वो हॉस्टल नहीं था, वो आंचल चिल्ड्रंस होम ही करके संचालित हो रहा था। और जो उसके संचालित करने वाले हैं अनिल मैथ्यू लगभग जब से चाइल्ड लाइन चालू हुई है भोपाल में, रेलवे चाइल्ड लाइन संचालित करने वाली संजीवनी के डायरेक्टर है और उनको ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से ज्ञात था। तब भी उन्होंने ऐसे बच्चों को जो उनके रेलवे चाइल्ड लाइन के वर्कर के रूप में आउटरीच प्रोग्राम के तहत बच्चे चिन्हित किए गए, जिनको कि 24 घंटे के अंदर बाल कल्याण समिति के समक्ष प्रस्तुत करना होता है, वो सारे के सारे बच्चों को बाल कल्याण समिति के समक्ष प्रस्तुत न करके उनको होम्स में रखा गया। साथ ही वहाँ पर जो अन्य राज्यों के और जिलों के बच्चे मिले, ये भी एक चिंता का विषय है कि वो बच्चे यहाँ कैसे आए, उसकी जानकारी कैसे मिली, उनको यहाँ तक अप्रोच, क्योंकि संस्था तो 3 साल पहले खुली हुई है, तो कब से ये रैकी की जा रही थी बच्चों की कि इस तरीके के बच्चों को यहाँ पर लेके आना है। और जो 68 बच्चियाँ थी उसमें से 26 बच्चियाँ हम लोगों को वहाँ पर नहीं मिली।
मैम, धर्मांतरण से भी जोड़ा जा रहा है इसको, किस तरह से धर्मांतरण को लेकर बातें सामने आई?
धर्मांतरण को लेके बच्चों से जब बातें की गई कि उनके पूजा पद्धति की क्या दिनचर्या है, तो उसमें केवल और केवल यीशु की ही प्रार्थना थी। और एक बच्ची से जब मैं बात कर रही थी, अच्छे समझदार बच्ची थी वो, तो मैंने उससे पूछा भी था कि आप लोग अपनी प्रार्थना नहीं करते, तो बोले हम लोग करते थे, एक लड्डू गोपाल जी की मूर्ति थी पर उसको पानी में विसर्जित करवा दिया गया। और बच्चों को उनके धर्म के प्रति उदासीन बना देना, उनको परिवार के प्रति उदासीन बना देना और केवल यही सोच लेना कि फादर अनिल मैथ्यू जो कुछ कर रहे हैं वही सही है, ये तो गलत ही है। 3 साल की बच्ची अगर कोई है तो 3 साल की बच्ची को क्या पढ़ा रहे होंगे वो वहाँ?
कार्रवाई भी करवाई है आप लोगों ने, कुछ कार्रवाई करवाई, FIR करवाई है?
FIR तो करवाई है हम लोगों ने और बच्चे भी रेस्क्यू किए गए हैं वहाँ से, संस्थाओं में बच्चे रखे गए हैं अभी। और जब माता पिता आएंगे तो बच्चे अगर सही दस्तावेज होंगे माता पिता के तो बिल्कुल उनके सुपुर्द बच्चे किए जाएंगे, और जो ऑर्फन है उनको तो नहीं दिया जाएगा।
खबर Samay Jagat के लिए संवाददाता आदित्य सराठे की report.
For latest news, subscribe to our channel and press the bell icon.